The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
Piles अगर आपको है, piles hemorrhoids और ग्रेड वन ग्रेड टू है तो आप उसे मैनेज कर सकते हैं, उसके साथ जी सकते हैं, उसको विदाउट सर्जरी ट्रीट कर सकते हैं। लेकिन अगर ग्रेड थ्री ग्रेड फोर है, है ना, piles की सर्जरी, हिमोरॉइड्स की सर्जरी, अगर स्वोलन वेन्स है आपके एनस के आसपास, राइट, जिसको piles कहते हैं, स्वोलन वेन्स एनस के अंदर, इंटरनल भी हो सकती है, एक्सटर्नल भी हो सकती है, राइट, उसके बारे में एक अलग से हमने बताया था पहले, राइट, इंटरनल एक्सटर्नल piles में। सो, ज्यादातर piles में प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन बहुत ज्यादा ब्लीडिंग हो रही है, बहुत ज्यादा पेन हो रहा है, बहुत ज्यादा सूजन है, दर्द है, बैठा नहीं जा रहा, तो सर्जरी की जा सकती है और सर्जरी से piles ने सूजन वाली नसों को ही निकाल दिया जाता है, राइट। बहुत सिंपल सर्जरी होती है, छोटी सर्जरी होती है, ऑफिस, डॉक्टर के ऑफिस में की जा सकती है, माइनर ओटी में की जा सकती है, छोटे ऑपरेटिंग रूम में की जा सकती है। सर्जरी का टाइप डिपेंड करेगा आपके सिम्टम पे, आपके हिमोरॉइड piles के लोकेशन पे, अंदर है कितना अंदर है, कितना बड़ा साइज पे, समझे, सिम्टम, लोकेशन, साइज, तीन चीज पे। सर्जरी से पहले क्या होता है, आपका उस एरिया को नम कर दिया जाता है सो that आप जागे जागे कर सकें और आपको दर्द ना हो, राइट, बेहोश नहीं किया जाता। बहुत रेयरली कुछ प्रकार की सर्जरीज में जनरल एनेस्थीसिया किया जाता है, बाकी नहीं, राइट। जनरल एनेस्थीसिया में आपको सुला दिया जाएगा, राइट, ताकि आपको जरा भी दर्द ना हो, वरना सिंपल उसमें भी किया जा सकता है। piles की हिमोरॉइड की सर्जरी में क्या-क्या होता है, उसमें बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, ऑप्शंस क्या-क्या होते हैं। इट, उसमें हो सकता है कि एक छोटा रबर बैंड डाल दिया जाए जो हिमोरॉइड के आसपास है। मान लीजिए हिमोरॉइड है, ऐसे बाहर से तड़क रहा है, तो उसके आगे ऐसे रबर और रबर बैंड डाल दिया, जिसको हम ब्लॉक कर देते हैं कि ब्लड उस, उस पर्टिकुलर सूजन वाली चीज में आए ही ना, piles में उस पर्टिकुलर खून की नस में ब्लड ही ना आए। स्टेपलिंग की जा सकती है, उसी में स्टेपल कर सकते हैं, ये हिमोरॉइड में अगेन ब्लड फ्लो ना जाए तो वो श्रिंक हो जाएगी। दूसरी चीज तो बैंडिंग है, स्टेपलिंग है, राइट। एक नाइफ से स्काल्पेल जिसको कहते हैं, उससे piles हिमोरॉइड सूजी हुई नस को निकाल दिया जा सकता है काट के, और उसके दोनों एंड को स्टिच कर दिया जा सकता है। ये तीसरे टाइप की चीज है। चौथी चीज जो की जा सकती है, इंजेक्शन डाला जा सकता है केमिकल स्क्लेरोजिंग एजेंट, जिससे कि जो सूजी हुई नसें हैं वो श्रिंक हो जाती है, श्रिंक हो जाती हैं, बिल्कुल किया जा सकता है। और पांचवी चीज की जा सकती है, लेजर से उस हिमोरॉइड को थोड़ा सा अंदर से श्रिंक कर दिया, एक तरीके से वो जल जाता है, अंदर श्रिंक हो जाता है, राइट। सो लेजर से वो किया जा सकता है। ये पांच तरीके की चीजें हो सकती है। अब क्यों इंपॉर्टेंट है कि ये ऑपरेशन किया जाए, ये याद रखिए। देखिए, अगर आप बाकी सारी चीजें कर चुके हैं, आपका हाई फाइबर डाइट ले चुके हैं, पानी ज्यादा ले चुके हैं, कॉन्स्टिपेशन अवॉइड कर चुके हैं, लूज स्टूल्स, स्टूल सॉफ्टनर ले चुके हैं, बॉवल मूवमेंट के लिए और सिट्स बात कर चुके हैं, सारी दवाई ले चुके हैं, जो आपको समझ में आया आयुर्वेदिक एलोपैथिक, लेकिन फिर भी ठीक नहीं हो रहा, या ग्रेड थ्री ग्रेड फोर piles है, तब आपको लेना जरूरी है, वरना आपकी ब्लीडिंग ज्यादा होगी, पेन ज्यादा होगा, आपकी लाइफ में असर पड़ेगा। और ये सर्जरी कोई मेजर सर्जरी नहीं है, तो करा लेने में कोई नुक्स, कोई नुकसान नहीं, राइट। रिस्क क्या है इस सब में, सर्जरीज के रिस्क क्या है? रिस्क ये होता है क्योंकि अगर तो एनेस्थेसिया देते हैं तो थोड़ा सा रिस्क होता है, अगर लोकल में करते हैं तो कोई रिस्क नहीं। एनेस्थेसिया देते हैं, एनेस्थेसिया वाली दवाइयों से साइड इफेक्ट्स यानी कि रिएक्शंस किसी किसी को हो सकते हैं, रेयर है लेकिन बताना जरूरी है। ब्लीडिंग ऑब्वियसली piles जब भी उसकी सर्जरी हो ब्लीडिंग हो सकती है, क्लॉट्स आ सकते हैं, इन्फेक्शन हो सकता है, ये हर एक सर्जरी के साथ रिस्क इतना तो सब में ही होता है, छोटी हो बड़ी हो, राइट। और थोड़ा बहुत लीकेज हो सकता है, थोड़ा बहुत सर्जरी के बाद भी थोड़ा थोड़ा स्टूल लीकेज हो सकता है, small amount of stools can be leakage, leak हो सकता है सर्जरी के बाद, वो भी सर्जरी के टाइप पे डिपेंड करेगा कौन सी टाइप की सर्जरी हुई है, राइट। और कई बार अगर इंजेक्शन, कई बार अगर इंसिजन लगा है अंदर तो यूरिन में पास होने में भी कभी-कभी इश्यूज आ सकते हैं सर्जरी के बाद, हर एक को नहीं आते, रेयर है, लेकिन बताना जरूरी है जिसमें आने के चांसेस भी हों। तो करते क्या है, राइट, ऑब्वियसली देखिए अगर आप ऑपरेशन से पहले प्रेग्नेंट है तो बताइए, अगर आप कोई दवा लेते हैं किसी भी प्रकार की, कोई सप्लीमेंट लेते हैं, कोई हर्ब्स लेते हैं, कोई आयुर्वेदिक दवा लेते हैं, बताना जरूरी है। दारू पीते हैं या दारू पी के आए हैं कुछ दिन, एक दो दिन पहले, तो बताना जरूरी है। Very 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 important points, right. जिस दिन सर्जरी होगी उस दिन आपको क्या करना है, किसी भी प्रकार के अगर आपको हार्ट की बीमारी है, खून पतला करने की दवा लेते हैं तो वो बंद करनी पड़ेगी कुछ दिन पहले से। आपके डॉक्टर आपकी दवाओं को होल्ड पे रखेंगे। अगर आप स्मोक करते हैं रोक बंद करना पड़ेगा, बाकी सारे मैं बता चुका हूं, राइट। और अगर आपको किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन है, कोल्ड फ्लू है, कुछ भी हर्पीस हर्पीस है, तो आपकी सर्जरी उस समय नहीं हो पाएगी, पहले उसको ठीक करना पड़ेगा, फिर सर्जरी होगी। है आपके डॉक्टर क्या करेंगे, आपको कुछ टाइम के लिए भूखा रखेंगे, कभी तीन घंटे, कभी छह घंटे, कभी बारह घंटे, डिपेंडिंग अपॉन कितना बड़ा ऑपरेशन है, कितनी बड़ी piles है, राइट। और मेडिसिन दे दिया जा सकता है आपको सिप्स ऑफ वाटर के साथ, अगर वो जरूरी मेडिकेशन है तो। जब आप हॉस्पिटल में आते हैं, ऑफिस में आते हैं, तो आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, सेम डे पे आ, याद रखिए आपको घर पे ले जाने का बंदोबस्त होना चाहिए, क्योंकि आप खुद से आए हो, खुद से नहीं जा पाओगे, आपको ऑपरेशन के लिए बैठना पड़ेगा, एनएल एरिया में टाइटनेस होगा, आपको शायद थोड़ा थोड़ा लेट के जाना पड़े, कुछ टाइम के लिए आपको एहतियात बरतनी पड़े, ये बात याद रखिए। तो लेके जाने का हिसाब किताब रखिएगा। कोई भी ऑपरेशन हो, बैंडिंग वैंडिंग हो तो भी थोड़ा सा प्रिकॉशन लेना चाहिए, खासकर लेकिन इंसिजन वाला यूज हो तब इंपॉर्टेंट है।
तो बहुत सारे लोग ऑपरेशन बड़ी आराम से टॉलरेट कर लेते हैं, मोस्ट पीपल एक्चुअली। बहुत रेयरली उसमें कोई साइड इफेक्ट होता है और कंप्लीट रिकवरी हो जाती है कुछ ही हफ्तों में, और डिपेंडिंग अपॉन किस टाइप की सर्जरी हुई है उस पर। और अगर वो बैंडिंग वैंडिंग हुई है तब तो फिर कोई टेंशन ही नहीं है, फिर तो सिर्फ बैंड लगाया, कुछ करना ही नहीं है, you are good to go immediately. और ऑब्वियसली ऐसा नहीं है कि आपने बैंड लगा दिया, ऑपरेशन कर दिया तो आपको कोई प्रिकॉशन की जरूरत नहीं है, तब भी आपको डाइट, लाइफस्टाइल, कॉन्स्टिपेशन प्रिवेंशन करना ही पड़ेगा, जो सारी चीजें हमने बताई है। बस इतना होगा कि अब आपकी बीमारी आपकी क्रोनिक प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी वो प्रॉब्लम, क्योंकि अगर आप नहीं करोगे, अगर आप ये सब चीजें डाइट लाइफस्टाइल नहीं करोगे तो आपकी बीमारी यानी piles आपकी दिक्कत वापस आ सकती है, बैक टू पवेलियन हो सकती है, और फिर वापस you can get back to square one, फिर वही चीजें, फिर वही दिक्कत, फिर वही operation. So don't fool that, don't fool yourself. अपना आदतें सुधारिए, जितनी चीजें बंद कराइए बंद रखिए, जितनी चीजें इंपॉर्टेंट है चालू रखनी है डॉक्टर चालू करेंगे, वो डॉक्टर से सुनिए, ठीक है। तो ये हुई बात piles के ऑपरेशन की, कैसे होता है ऑपरेशन, क्या होता है ऑपरेशन, क्या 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 ऑप्शंस हैं। अपने डॉक्टर से अपने ग्रेड के हिसाब से piles चेक करवाइए। Piles चेक करने का जो जो प्रोसीजर है उसको बोलते हैं एनोस्कोपी। एनोस्कोपी पे चाहिए तो एक अलग से हम डिस्कशन कर लेंगे, right. Thank you so much. If any कोई सवाल है तो जरूर लिखिए, एज यूजुअल हम सवालों के जवाब दे रहे हैं और कोशिश करते रहते हैं। Thank you.